क्वेश्चन नंबर इलेवन है कि डैश के अतिरिक्त निम्नलिखित सभी के कारण अधिगम अक्षमता उत्पन्न हो सकती है, यानी कौन सा कारण है जिसके अलावा सभी के कारण अधिगम अक्षमता यानी जो लर्निंग डिसेबिलिटीज़ हैं वो उत्पन्न हो सकती हैं। ऑप्शन वन है सेरेब्रल डिसफंक्शन, ऑप्शन टू है इमोशनल डिस्टर्बेंस, ऑप्शन थ्री है बिहेवियरल डिस्टर्बेंस और ऑप्शन फोर है कल्चरल फैक्टर यानी सांस्कृतिक कारक। यानी कौन सा ऐसा कारक है जिनके जिनके अतिरिक्त अन्य सभी से बच्चे में अधिगम अक्षमता उत्पन्न हो सकती है, लर्निंग डिसेबिलिटी उत्पन्न हो सकती है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन फोर्थ सांस्कृतिक कारक, यानी सांस्कृतिक कारण से बच्चे में लर्निंग डिसेबिलिटीज़ उत्पन्न नहीं हो सकती हैं, बाकी अन्य सभी कारणों से बच्चे में लर्निंग डिसेबिलिटीज़ उत्पन्न हो सकती हैं। वो व्यवहारिक कारक भी हो सकता है या संवेगात्मक कारक भी हो सकता है और सेरेब्रल डिसफंक्शन के कारण भी बच्चे में लर्निंग डिसेबिलिटी उत्पन्न हो सकती है। इसका सही आंसर हो जाएगा option number fourth. Next next question है, एक समावेशी विद्यालय के बारे में कौन सा कथन सही है? चार ऑप्शन दिए गए, इनका इनमें से आपको सिलेक्ट करना है कि कौन सा समावेशी विद्यालय के संबंध में कहा गया है। ऑप्शन वन है, शिक्षार्थियों की क्षमताओं की परवाह किए बिना सभी के अधिगम परिणामों को को सुधारने के लिए प्रतिबद्ध होता है। ऑप्शन टू है, शिक्षार्थियों के मध्य अंतर करता है और विशेष रूप से सक्षम बच्चों के लिए कम चुनौतीपूर्ण उपलब्धि उपलब्धि लक्ष्य निर्धारित करता है। ऑप्शन थ्री है, विशेष रूप से योग्य शिक्षार्थियों के अधिगम परिणामों को सुधारने के लिए विशिष्ट रूप से प्रतिबद्ध होता है। ऑप्शन फोर्थ है, शिक्षार्थियों की निर्योग्यताओं के अनुसार उनकी सीखने की आवश्यकताओं को निर्धारित करता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन, यानी एक समावेशी विद्यालय जो होता है वो विद्यार्थियों की क्षमताओं की परवाह किए बिना सभी के अधिगम परिणामों को सुधारने के लिए प्रतिबद्ध होता है, चाहे वो एबव एवरेज स्टूडेंट हो या फिर एवरेज स्टूडेंट हो या फिर बिलो एवरेज स्टूडेंट हो। सभी के को सिखाने का प्रयास इस प्रकार के विद्यालय में किया जाता है और सभी के जो अधिगम परिणाम हैं उनको सुधारने का प्रयास किया जाता है, उनको उनकी लर्निंग को इम्प्रूव करने का प्रयास इसमें किया जाता है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन वन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि प्रतिभाशाली विद्यार्थी से संबंधित है, क्वेश्चन है कि प्रतिभाशाली विद्यार्थी को ऑप्शन वन ऐसे सहयोग की आवश्यकता होती है जो सामान्यतः विद्यालय द्वारा उपलब्ध नहीं कराए जाते हैं। ऑप्शन टू है शिक्षक के लिए बिना अपने अध्ययन को व्यवस्थित कर लेते नहीं, ये शिक्षक के बिना ही अपने अध्ययन को व्यवस्थित कर लेते हैं। ऑप्शन थ्री है अन्य शिक्षार्थियों के लिए अच्छे मॉडल बन सकते हैं। ऑप्शन फोर्थ है अधिगम निर्योग्य नहीं हो सकते हैं। तो इसका जो ये कथन है कि अधिगम निर्योग्य नहीं हो सकते, यानी इनमें लर्निंग डिसेबिलिटीज़ नहीं पाई जाएंगी, तो ये कथन भी गलत है। और अन्य शिक्षार्थियों के लिए अच्छे मॉडल बन सकते हैं, ये कथन सही भी हो सकता है, गलत भी हो सकता है। ये हमेशा सत्य नहीं है। और ऑप्शन सेकंड जो है कि शिक्षक के बिना भी अपने अध्ययन को ये व्यवस्थित कर लेते हैं तो ये कथन भी सत्य नहीं है, क्योंकि शिक्षक के बिना अपने अध्ययन को ये व्यवस्थित नहीं कर सकते हैं। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन वन, यानी प्रतिभाशाली जो विद्यार्थी होते हैं, गिफ्टेड चिल्ड्रन स्टूडेंट जो होते हैं, उनको ऐसे सहयोग की आवश्यकता होती है जो कि सामान्यतः विद्यालय उन्हें उपलब्ध नहीं करा पाते हैं, क्योंकि ये अन्य बच्चों, सामान्य बच्चों की अपेक्षा अधिक इंटेलिजेंस इंटेलिजेंट होते हैं, इसलिए इन्हें एडवांस लेवल के सहयोग की आवश्यकता होती है जो कि विद्यालय इन्हें उपलब्ध नहीं करा पाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश के कारण प्रतिभाशालिता होती है, यानी जो गिफ्टेडनेस है वो किस कारण होती है? ऑप्शन वन है आनुवंशिक रचना के कारण, ऑप्शन टू है वातावरणीय अभिप्रेरणा के कारण, ऑप्शन थ्री है वन और टू का संयोजन, यानी जब दोनों मिलते हैं तब प्रतिभाशालिता का उद्भव होता है, या ऑप्शन फोर है मनोसामाजिक कारकों, सामाजिक कारकों के कारण, यानी जो साइको साइको सोशल फैक्टर होते हैं उनके कारण गिफ्टेडनेस उत्पन्न होती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option third, one and two का संयोजन, यानी जो वन एंड टू का कॉम्बिनेशन होता है, यानी जेनेटिक मेकअप जो है, आनुवंशिक संरचना और इन्वायरमेंटल मोटिवेशन, इन दोनों के कारण गिफ्टेडनेस उत्पन्न होती है। यानी प्रतिभाशालिता का जो कारण है वो आनुवंशिक भी है और वातावरणीय भी है, यानी हेरिडिटी और इन्वायरमेंट दोनों के मिलने से प्रतिभाशालिता उत्पन्न होती है। यानी बच्चा प्रतिभाशाली होता है तो उसमें दोनों का योगदान होता है, हेरिडिटी का भी और इन्वायरमेंट का भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बच्चे में सुनने, सीखने और सुनने के लिए अधिगम योग्य वातावरण के लिए निम्नलिखित में से कौन सा उपयुक्त है, यानी कौन सा कारण बच्चे में सीखने और सुनने के लिए अधिगम योग्य वातावरण के लिए उपयुक्त है? वन है एक लंबे समय के लिए निष्क्रिय रूप से सुनना, टू है निरंतर गृह कार्य देना, थ्री है सीखने वाले द्वारा व्यक्तिगत कार्य करना, और ऑप्शन फोर्थ है शिक्षार्थियों को कुछ यह छूट देना कि क्या सीखना है और क्या करना है, यानी स्टूडेंट को अलाउ करना कि वो कुछ डिसीजन ले सकें कि वो क्या सीखना चाहते हैं और कैसे सीखना चाहते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर्थ, शिक्षार्थियों को कुछ छूट देना ये निर्णय लेने के लिए कि वो क्या सीखना, उन्हें क्या सीखना है और कैसे सीखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गतिक कौशलों में अधिगम निर्योग्यता कहलाती है, यानी मोटर स्किल्स में जब लर्निंग डिसेबिलिटीज़ होती है तो उन्हें क्या कहा जाता है?
ऑप्शन वन है डिस्प्रेक्सिया, ऑप्शन टू है डिस्कैलकुलिया, ऑप्शन थ्री है डिसलेक्सिया और ऑप्शन फोर है डिस्फेजिया। यानी इन्हें क्या कहा जाता है? तो इन्हें डिस्प्रेक्सिया कहते हैं। जो मोटर स्किल में लर्निंग डिसेबिलिटीज़ होती हैं उन्हें डिस्प्रेक्सिया कहते हैं। ऑप्शन वन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अधिगम निर्योग्यता, यानी अधिगम निर्योग्यता क्या है, लर्निंग डिसेबिलिटीज़ क्या है? ऑप्शन वन है कि एक स्थिर अवस्था है, यानी एक स्टेबल स्टेट है। ऑप्शन टू है कि एक चर अवस्था है, यानी एक वेरिएबल स्टेट है। ऑप्शन थ्री है जरूरी नहीं कि कार्य पद्धति की हानि करें। ऑप्शन फोर्थ है समुचित निवेश के साथ सुधार योग्य नहीं है। तो अधिगम निर्योग्यताएं जो होती हैं वो सुधार योग्य होती हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू कि एक चर अवस्था है। अधिगम निर्योग्यता से तात्पर्य होता है उन विकारों के समूह से जिनके कारण व्यक्ति में सीखने, पढ़ने, लिखने या फिर बोलने या तर्क करने या फिर गणित के सवालों को हल करने में उसे कठिनाई का अनुभव हो रहा हो, तो वो अधिगम निर्योग्यता है। अधिगम निर्योग्यता एक चर अवस्था होती है और इसका इलाज भी हो सकता है। इसमें रिमेडियल टीचिंग जो है वो इसके लिए काफ़ी सहायक सिद्ध होती है। बच्चे को यदि सिखाने का प्रयास किया जाए, उनकी इन अधिगम निर्योग्यताओं को दूर करने का प्रयास किया जाए तो इसमें काफ़ी हद तक सुधार हो जाता है। तो ऐसा नहीं है कि इसमें सुधार नहीं किया सकता, अधिगम निर्योग्यता में सुधार किया सकता है और अधिगम निर्योग्यता के शिकार बच्चे भी कक्षा में अन्य बच्चों की तरह सीख सकते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा कि एक चर अवस्था, एक वेरिएबल स्टेट है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश के अतिरिक्त निम्नलिखित समस्या समाधान की प्रक्रिया के चरण है, यानी कौन सा आ, समस्या समाधान प्रक्रिया का चरण नहीं है। ऑप्शन वन है सम, समस्या की पहचान करना, तो ये तो है। ऑप्शन टू है समस्या का छोटे हिस्सों में बांटना, यानी समस्या को छोटे छोटे हिस्सों में बांट देना। ऑप्शन थ्री है संभावित युक्तियों को खोजना और ऑप्शन ऑप्शन फोर्थ है परिणामों की आशा करना। तो समस्या समाधान की जब बात हम करते हैं तो समस्या की पहचान करना ये समस्या समाधान के चरण हैं। समस्या का छोटे हिस्सों में बांटना ये भी उसका चरण है और संभावित युक्तियों की खोज करना कि कौन-कौन से ऐसे तरीके हो सकते हैं जिनके द्वारा इस समस्या का समाधान किया जा सकता है। तो ये तीनों तो समस्या समाधान के प्रक्रिया के चरण हैं। इसका चरण जो नहीं है वो है परिणामों की आशा करना। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर्थ, परिणामों की आशा करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक शिक्षक को यानी एक टीचर को क्या करना चाहिए?
ऑप्शन वन है, शिक्षार्थियों द्वारा की गई त्रुटियों को एक भयंकर भूल के रूप में लेना चाहिए और प्रत्येक त्रुटि के लिए गंभीर टिप्पणी देनी चाहिए। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। जो स्टूडेंट द्वारा जो गलतियाँ की जा रही हैं वो हमें ये बताती हैं कि शिक्षा जो स्टूडेंट है वो किस प्रकार से सीख रहा है, उसे कहाँ सीखने में कठिनाई हो रही है। तो अगर बच्चे गलतियाँ करते हैं, त्रुटियाँ करते हैं तो उन, उसे एक भयंकर भूल मानकर उन्हें दंडित नहीं करना है। नेक्स्ट ऑप्शन है कि शिक्षार्थी कितनी बार गलती करने से बचता है, इसे सफलता के माप के रूप में लेना चाहिए, तो ये भी नहीं करना है। थर्ड ऑप्शन है, जब शिक्षार्थी विद्या विचारों को संप्रेषित करने की कोशिश कर रहे हैं तो उन्हें बीच में नहीं टोकना चाहिए, उन्हें यानी उन्हें टोक कर ठीक नहीं करना चाहिए कि तुम ऐसे नहीं ऐसे बोलो। अगर जो बच्चा है, जो शिक्षार्थी है, वो विचार को संप्रेषित करना कर रहा है तो उसे बोलने देना चाहिए और बाद में उसको करेक्ट करने की कोशिश करना चाहिए। ऑप्शन फोर्थ है, व्याख्यान पर अधिक ध्यान देना और ज्ञान के लिए आधार उपलब्ध कराना। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन थ्री। जब शिक्षार्थी विचारों को संप्रेषित कर रहा हो तो उन्हें बीच में नहीं टोकना चाहिए, टोक कर उन्हें कि यानी उन्हें बीच में टोक कर ठीक नहीं करना चाहिए कि तुम यहाँ तुम यहाँ ये नहीं बल्कि तुम्हें ये बोलना चाहिए। जब बच्चा अपना जो अपनी अभिव्यक्ति है वो समाप्त कर दे, उसके बाद हम शिक्षक को उसे करेक्ट करना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीमा परीक्षा में ए प्लस ग्रेड प्राप्त करने की अति के लिए अति इच्छुक है। जब वह परीक्षा भवन में दाखिल होती है तथा परीक्षा प्रारंभ होती है वह अत्यंत नर्वस हो जाती है। यानी जब सीमा जो कि पहले से कॉन्फिडेंट है कि वो ए प्लस ग्रेड प्राप्त कर लेगी एग्ज़ाम में, लेकिन जब वो एग्ज़ाम हॉल में जाती है तो पर, जब परीक्षा प्रारंभ होती है तो बहुत ही नर्वस हो जाती है और उसके हाथ पाँव जो है वो पाँव ठंडे पड़ जाते हैं और उसके हृदय की धड़कन बहुत तेज़ हो जाती है और वह उचित तरीके से उत्तर नहीं दे पाती है। तो इसका मुख्य कारण क्या हो सकता है, यानी ये किस कारण से हो सकता है? ऑप्शन वन है कि शायद वह अपनी तैयारी के बारे में बहुत अधिक आत्मविश्वासी नहीं है। ऑप्शन टू है कि शायद वह इस परीक्षा के परिणाम के बारे में बहुत अधिक सोचती है। ऑप्शन थर्ड है, निरीक्षक शिक्षिका जो ड्यूटी पर है वह उसकी कक्षा अध्यापिका हो सकती हैं और वह स्वभाव में बहुत कठोर हों। ऑप्शन फोर्थ है, शायद वह अकस्मात संवेगात्मक आवेग का सामना नहीं कर सकती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा कि शायद वह अकस्मात संवेगात्मक अवस्था जो है उसका सामना नहीं कर पा रही है, इसलिए जो सीमा है वो एग्ज़ाम हॉल में जाने के बाद उसे घबराहट होती है और वो एग्ज़ाम में उतना अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाती जितना कि एग्ज़ाम से पहले वो कॉन्फिडेंट थी। तो इसका सही आंसर ऑप्शन फोर्थ हो जाएगा कि शायद वह अकस्मात संवेगात्मक आवेगों का सामना नहीं कर सकती है।